सो गाइस आज की ये वाली जो वीडियो है ना बजट गेमर्स के लिए स्पेशली काफ़ी कमाल की वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज की इस वाली वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ top five best budget gaming CPUs के बारे में, जो कि आप खरीद सकते हो पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार रुपए तक, और वो भी सारे के सारे नए CPUs. तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और अगर आपको भी पसंद है इस तरह की पीसी रिलेटेड वीडियोस, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नीचे जो आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उसको दबा के, एंड उसके बगल में जो बेल नोटिफिकेशन आइकन होगा वो घंटा, उसको मंदिर का घंटा समझ के ऐसे बजा के जाना, मतलब ऑल पे रख के जाना। उससे हो गई है कि इस तरह की या फिर फ्यूचर में मैं कोई भी वीडियो डालूंगा इस चैनल के ऊपर, हमारे जो यूट्यूब बाबा है वो भेज देंगे आपको इस वीडियो की instant notification. So without wasting any more time शुरू करते हैं आज की वीडियो को। But before that this video is sponsored by keys club dot in. अगर आप सस्ते में विंडोज की जेन्युइन OEM या फिर रिटेल की परचेस करना चाहते हो तो आप इनकी साइट से परचेस कर सकते हो। यहाँ पे आपको OEM की सेवन फिफ्टी रुपीज एंड रिटेल की तेरह सौ पचास रुपए में देखने मिल जाती है। एंड अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हो जो कि है TC250, तो आपको एडिशनल डिस्काउंट भी देखने मिल जाएगा। अब इस वाले वीडियो में आपको जो भी CPUs के बारे में बताने वाला हूँ, सभी CPUs की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है, तो इनकेस अगर आप परचेस करना चाहते हो तो वहां से जाके आप परचेस कर सकते हो। अगर आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से परचेस करते हो तो चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट भी मिल जाएगा। ओके, सो काफी बातें हो गई, अब चलते हैं हमारे पहले वाले सीपीयू की तरफ। अब आज का हमारा जो सबसे पहला सीपीयू है और जो बजट किंग है अभी के टाइम पे, वो है इंटेल की तरफ से, यानी हमारे ब्लू टीम की तरफ से, वो है हमारा इंटेल का ये वाला सीपीयू जो कि है i3 9100f। अब इस वाले सीपीयू के साथ मैंने ऑलरेडी पीसी बिल्ड कर लिया है, तो अगर आप देखना चाहते हो कि इस वाले सीपीयू के साथ अगर आप एक पूरा बिल्ड करते हो और आपको कैसी परफॉर्मेंस मिलेगी, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं सारे ही CPUs के साथ उनके बिल्ड की लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा। तो इनकेस अगर आप देखना चाहते हो कि भाई एक्चुअल में यानी रियल लाइफ में ये वाले CPUs आपको पूरे बिल्ड के साथ कितना FPS निकाल के देते हैं गेम्स में, तो आप जाके उन वीडियोस को भी देख सकते हो। उससे क्या है, आपके अंदर की जो शंका रहती है ना कि भाई कैसा परफॉर्म करेगा इस सीपीयू के साथ अगर बिल्ड बनाऊंगा, वो दूर हो जाएगी। अब ये वाला जो सीपीयू है ये एक लॉक्ड सीपीयू है, मतलब आप इसको ओवरक्लॉक नहीं कर सकते हो। बट ट्रस्ट मी गाइस, ये वाला जो सीपीयू है ना काफी बेहतरीन वैल्यू आपको अभी के टाइम पे भी ऑफर करवा देता है, भले ही ये एक इंटेल का नाइन्थ जनरेशन का सीपीयू है। ये वाला जो सीपीयू आपको 6000 से लेके 6500 रुपये में मिल जाएगा। हालांकि इसकी प्राइसेस अमेजोन के ऊपर फ्लक्चुएट होती रहती है, तो जाके आप एक बार चेक कर लेना। अब इस वाले सीपीयू में आपको 3.6 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक एंड 4.2 गीगाहर्ट्ज की बूस्ट क्लॉक देखने मिल जाती है। 65 वोल्ट की ओनली टीडीपी के साथ आता है एंड साथ साथ में यहाँ पे आपको 6 एमबी की कैश देखने मिल जाती है। एंड हाँ, साथ साथ में एक और इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, ये वाले सीपीयू के अंदर आपको कोई डिस्क्रीट ग्राफिक नहीं देखने मिलता है। मतलब अगर आप ये वाले सीपीयू के साथ सोच रहे हो बिना ग्राफिक कार्ड के डिस्प्ले ले लोगे तो वो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। इसके साथ आपको एक डेडिकेटेड जीपीयू चाहिए ही डिस्प्ले के लिए। तो मैंने सोचा ये वाला डाउट भी आपका क्लियर कर दूं। अब ये वाला सीपीयू मैंने इसलिए रिकमेंड किया है क्योंकि छह हज़ार पाँच सौ रुपये में काफ़ी अच्छे लेवल की गेमिंग करवा देता है।
अगर आप इसके साथ एक 1650 सुपर या फिर आर एक्स फाइव जैसा ग्राफिक कार्ड पेयर करते हो तो आप अगर मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे गेम खेलते हो 1650 सुपर के साथ आपको 100 प्लस एफपीएस ज़्यादातर गेम्स में ये निकाल के दे सकता है। एंड इसके साथ मैंने अलग एक बिल्ड कर रखा है, तो अगर आप देखना चाहते हो तो जाके देख सकते हो, वहाँ पे आपको बेंचमार्क वाली वीडियो मिल जाएगी। एंड हाँ, दूसरा सीपीयू बताने से पहले बता देता हूँ, ये वाले सीपीयू के साथ आप एक एच थ्री टेन मदरबोर्ड ले सकते हो, एमएसआई का या फिर आसूस का, अगर आप सस्ते में बिल्ड बनाना चाहते हो, क्योंकि ज्यादातर लोग कमेंट करते हैं कि भाई मदरबोर्ड के बारे में भी बता दिया करो। तो अगर आप सस्ते में मदरबोर्ड लेना चाहते हो तो आप आसूस का एच थ्री टेन या फिर आप एमएसआई का एच थ्री टेन लगा सकते हो। अगर थोड़ा सा अच्छा मदरबोर्ड लेना चाहते हो तो आप बी थ्री सिक्सटी फाइव को भी कंसिडर कर सकते हो। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज बताना भूल ही गया था, ये जो 9100F है ये ओनली सपोर्ट करता है 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाले रैम को। तो अगर आप इसके साथ एक 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाला रैम लगाओगे ना तो आपके जो एक्स्ट्रा पैसे इन्वेस्ट होते हैं उसके ऊपर वो वेस्ट जाएंगे, क्योंकि ये डाउन क्लॉक होके ऑटोमेटिकली 2400 मेगाहर्ट्ज़ पे ही चलेगा। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि भाई 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाला ही रैम लगाओ। एक्स्ट्रा जो पैसे आपके बचते हैं वो अच्छे से ग्राफिक कार्ड के ऊपर लगा सकते हो, या फिर आप ज़्यादा स्टोरेज वाली एसएसडी लगा सकते हो, या फिर आप एक अच्छा मदरबोर्ड लगा सकते हो। तो देख लेना भाई 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाला ही रैम लगाना। एंड हमारे जो i3 9100F है इसको आप गेमिंग एंड एडिटिंग के लिए यूज कर सकते हो। बाकी जो नेक्स्ट सीपीयूज आएंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि भाई 10,000 के अंदर आप स्ट्रीमिंग के लिए भी कौन सा सीपीयू ले सकते हो। तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। अब जो हमारा i3 9100F है ये 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स ऑफर करवा देता है, ये क्वाड कोर सीपीयू है। अब जो हमारा दूसरा सीपीयू है वो भी है इंटेल की तरफ से, इंटेल का 10100F। अब ये वाला सीपीयू आपको अभी के टाइम पे 7000 से लेके 8000 रुपीज में मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आपको 4 कोर्स एंड 8 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। हालांकि जो 9100F है आप इसका अपग्रेडेड वर्जन भी इसको कह सकते हो 10100F को, क्योंकि ये 10th जनरेशन का सीपीयू। यहाँ पे आपको कुछ थोड़े बहुत चेंजेस देखने मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको 3.6 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक एंड 4.3 गीगाहर्ट्ज़ तक की बूस्ट क्लॉक देखने मिल जाती है। वहीं 9100F में आपको 4.2 तक ही बूस्ट क्लॉक देखने मिलती थी एंड उसमें आपको 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स देखने मिलते थे, बट यहाँ पे आपको 4 कोर्स एंड 8 थ्रेड्स देखने मिलते हैं, मतलब 4 एक्स्ट्रा थ्रेड्स आपको इसमें देखने मिल जाते हैं। अब ये वाला जो सीपीयू है ये भी 14 नैनोमीटर पे ही बना हुआ है। तो हमारी जो भाई ब्लू टीम है वो अभी तक 14 नैनोमीटर पे ही सीपीयूज बना रही है। हालांकि जो हमारी रेड टीम है वो भाई 7 नैनोमीटर तक आ चुकी है। सो इन शॉर्ट अगर आपको 9100F से थोड़ा बेहतर सीपीयू चाहिए था तो आप 10100F को कंसिडर कर सकते हो। अब इसके साथ आप पेयर कर सकते हो एक एमएसआई का एच फोर टेन मदरबोर्ड, या फिर आप पेयर कर सकते हो एक बी फोर सिक्सटी मदरबोर्ड। अब ये जो मैंने दोनों सीपीयू बताई, ये दोनों सीपीयू को आप गेमिंग एंड एडिटिंग के लिए यूज कर सकते हो। अब उन लोगों का क्या है जिनको भाई 10,000 के अंदर एक ऐसा सीपीयू चाहिए जिसके ऊपर वो स्ट्रीमिंग भी कर पाए एक अच्छा सा ग्राफिक कार्ड पेयर करके। तो अगर आप गेमिंग के साथ साथ प्रोडक्टिविटी वाले टास्क भी करना चाहते थे जैसे स्ट्रीमिंग या फिर एडिटिंग, तो आप ये वाले सीपीयू को ले सकते हो। ये है Ryzen 5 1600। अब ये वाला जो सीपीयू है ये फर्स्ट जनरेशन का Ryzen प्रोसेसर है, मतलब AMD की तरफ से जो फर्स्ट जनरेशन का प्रोसेसर था वो ये है 1600। अब यहाँ पे आपको 3.2 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक एंड 3.6 गीगाहर्ट्ज़ की बूस्ट क्लॉक देखने मिल जाती है। अब ये जो Ryzen 5 1600 है ये एक हेक्सा कोर प्रोसेसर है, इसमें आपको 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। अब इसमें आपको एक्स्ट्रा 2 कोर्स देखने मिलते हैं। उसका फायदा ये होगा कि अगर आप प्रोडक्टिविटी वाले टास्क ज्यादा करते हो जैसे एडिटिंग या फिर स्ट्रीमिंग या फिर मल्टीटास्किंग।
तो इन सिनारियोज में आपको इसमें जो दो कोर्स एक्स्ट्रा मिलते हैं वो काफी मदद करने वाले, आपका जो काम होगा वो थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा इसमें, क्योंकि इसमें आपको दो कोर्स एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। टेक्निकल स्पेक्स की बात करें तो इसमें आपको 3.2 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक एंड 3.6 गीगाहर्ट्ज तक की बूस्ट क्लॉक देखने मिल जाती है। 65 वोट की टीडीपी के साथ आता है ये वाला प्रोसेसर। 19 एमबी की यहाँ पे आपको कैश देखने मिल जाती है। तो अगर आप 10,000 के अंदर एक ऑलराउंडर सीपीयू ढूंढ रहे थे जिसपे आप गेमिंग भी कर सको, स्ट्रीमिंग भी कर सको, एडिटिंग भी कर सको, तो आप ये वाले सीपीयू को कंसीडर कर सकते हो। इसकी भी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। अब हमारे Ryzen 5 1600 के साथ आप MSI का A320 या फिर एक B450 motherboard लगा सकते हो। अब जो हमारा चौथा सीपीयू है वो भी है AMD की तरफ से Ryzen 3 3100। अब ये वाला जो सीपीयू है ये AMD की तरफ से थर्ड जनरेशन का सीपीयू है। इन शॉर्ट ये वाला इन शॉर्ट ये वाला जो सीपीयू आपको लेटेस्ट गेम्स में FPS थोड़े से ज़्यादा निकाल के देगा इन तीनों के ही कंपेरिजन में। एंड साथ साथ में इसकी जो रॉ परफॉर्मेंस है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा है अगर आप इसको टेन वन हंड्रेड एफ या फिर नाइन वन हंड्रेड एफ से कंपेयर करते हो तो। अब इस वाले सीपीयू में भी आपको 4 कोर्स एंड 8 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। साथ साथ में यहाँ पे आपको 3.6 गीगाहर्ट्ज एंड 3.9 गीगाहर्ट्ज तक की बेस क्लॉक देखने मिल जाती है। एंड इस वाले सीपीयू की प्राइस की बात करूं तो इस वाले सीपीयू को आप 9000 से लेके 9500 रुपीस में परचेस कर सकते हो। एंड उस प्राइस रेंज पे भी काफी अच्छी वैल्यू ऑफर करवा देता है। ये वाला सीपीयू उन लोगों को रिकमेंड करना चाहूंगा जिनको भाई गेम्स में ज्यादा से ज्यादा एफपीएस चाहिए, तो आप ये वाला सीपीयू ले लेना। अगर आप इस वाले सीपीयू के साथ एक डिसेंट सा जीपीयू पेयर करोगे ना तो आपको अच्छे खासे लेवल की गेमिंग करवा देगा। अब मदरबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे भी आप एक ए थ्री ट्वेंटी या फिर बी फोर फिफ्टी वाला मदरबोर्ड लगा सकते हो। अब अगर आप एक ऐसे बंदे हो जो कि इंटेल की तरफ से दस हजार के आसपास छह कोर वाला प्रोसेसर ढूंढ रहे थे तो आप इस वाले प्रोसेसर को कंसीडर कर सकते हो। ये है इंटेल की तरफ से आई फाइव नाइन्टी फोर हंड्रेड एफ। अब ये वाला जो सीपीयू है भाई, यहाँ पे आपको छह कोर्स एंड छह थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। ये इंटेल की तरफ से नाइन्थ जनरेशन वाला सीपीयू है। हालांकि इसके लिए आपको शायद एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़े। ये आपको दस हज़ार से लेके ग्यारह हज़ार के अराउंड मिल जाएगा। एंड ग्यारह हज़ार रुपये में आप अभी भी इसको कंसिडर कर सकते हो। छः कोर एंड बारह थ्रेड्स मिल जाते हैं। आप इसके साथ एक एनवीडिया का G T X sixteen sixty super तक लगा सकते हो, अच्छी खासी लेवल की गेमिंग करवा देगा। कुछ टेक्निकल स्पेक्स की बात करें तो इसमें आपको 2.9 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक एंड 4.1 गीगाहर्ट्ज तक की बूस्ट क्लॉक देखने मिल जाती है। एंड ये वाला जो सीपीयू इसमें भी आपको एक डेडिकेटेड जीपीयू लगाना पड़ेगा भाई डिस्प्ले के लिए, अदरवाइज इसमें भी आपको कोई डिस्क्रीट ग्राफिक कार्ड नहीं मिलता है। मतलब आपको एक डेडिकेटेड जीपीयू चाहिए डिस्प्ले लाने के लिए, तो ये वाले सीपीयू को आप कंसीडर कर सकते हो। इंटेल की तरफ से ये भी काफ़ी बेहतरीन सीपीयू है। एंड अगर आपको इसका अपग्रेडेड वर्जन चाहिए तो आप ले सकते हो इंटेल का आई फाइव टेन फोर हंड्रेड एफ। हालांकि जो हमारा टेन फोर हंड्रेड एफ है वो टेंथ जनरेशन का सीपीयू है, उसमें भी आपको छह कोर एंड बारह थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं, बट वो थोड़ा सा महंगा मिलता है। वो आपको थर्टीन थाउजेंड से लेके थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में मिलेगा। एंड उस प्राइस रेंज पे वो भी काफी बेहतरीन सीपीयू है। अगर आपको इससे थोड़ा सा बेटर परफॉर्मेंस चाहिए, एफपीएस ज़्यादा चाहिए, तो आप इसको छोड़ के टेन फोर हंड्रेड एफ को भी कंसिडर कर सकते हो, बट वो वाला सीपीयू आपको तेरह से चौदह हज़ार रुपये में मिलेगा। हालांकि ये आपको दस से ग्यारह हज़ार रुपये तक मिल जाएगा। तो देख लेना, अगर आप बजट थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हो तो इसको छोड़ के आप टेन फोर हंड्रेड एफ लेना, अदरवाइज आप इसको भी कंसिडर कर सकते हो, काफी बढ़िया वैल्यू ऑफर करवा देता है आज के टाइम पे भी। एंड मदरबोर्ड की बात करूँ तो नाइन्टी फोर हंड्रेड एफ के साथ भी आप एक एच थ्री टेन या फिर बी थ्री वाला मदरबोर्ड पेयर कर सकते हो। तो बस गाइस ये थे वो top five budget gaming CPUs जिनको आप अभी के टाइम पे परचेस कर सकते हो। एंड इनमें से अगर आप कोई भी सीपीयू लोगे तो आप बिल्कुल भी निराश नहीं होगे, आपके पैसे एकदम सही जगह लगेंगे। तो आई होप इस वाले वीडियो से आप लोगों को थोड़ी बहुत मदद मिली होगी एंड आप लोग बजट में रहकर एक बढ़िया सा सीपीयू अपने लिए डिसाइड कर पाए होगे। एंड स्टिल अगर आपके मन में कोई और भी डाउट है तो यार वीडियो का कमेंट सेक्शन आप लोगों के नीचे खुला हुआ है, बिल्कुल यहाँ पे जाके बेझिझक कमेंट करो, जो भी पूछना है पूछ सकते हो। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को कर देना एकदम मस्त ऐसे बड़ा सा लाइक दे देना। एंड मैं भी मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए दिन किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, मचाते रहो।